आज हम लोग बात करेंगे Plasma Arc Machining। तो इसका हम लोग डिटेल देखेंगे Plasma Arc Machining का वर्किंग प्रिंसिपल और कंस्ट्रक्शन डिटेल और इसका एडवांटेज, डिसएडवांटेज और एप्लीकेशन। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं प्लाज्मा का मीन्स क्या होता है। प्लाज्मा जो टर्म है उसको हम लोग समझते हैं। प्लाज्मा हम लोग किसको बोलते हैं? प्लाज्मा जो अगर हम लोग बात करें मैटर का, तो उसका तीन फेज होता है आपका, solid, solid, liquid and gas. ठीक है, इसके अलावे भी जो एक फेज होता है जिसको हम लोग फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर बोलते हैं, तो वो कब होता है? जब गैस को जब हम लोग काफ़ी हाई टेम्परेचर में जब हम लोग हीट करते हैं तो इसका जो आयंस है वो टूट जाता है नेगेटिव आयंस में और पॉजिटिव आयंस में और कुछ न्यूट्रल्स में, न्यूट्रल एटम्स में। जब हम लोग गैस को जब हम लोग हीट करते हैं एट हाई टेम्परेचर, लगभग पचपन सौ डिग्री सेंटीग्रेड पे जब हम लोग गैस को जब हम लोग हीट करते हैं, गैस को जब हम लोग हीट करते हैं तो ये क्या हो जाता है, ये आयोनाइज्ड हो जाता है। ठीक है, जब हम लोग हीट करते हैं पचपन सौ डिग्री सेंटीग्रेड पे तो ये जो एटम्स होता है वो आपका नेगेटिव आयंस और पॉजिटिव आयंस और सम न्यूट्रल्स, है ना। तो इसमें जो है कि नेगेटिव पॉजिटिव आयंस में जो है कि टूट जाता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। ठीक है, तो जो हाई टेम्परेचर के में जब हम लोग हीट करते हैं तो गैस का हो, गैस क्या हो जाता है, ये आयनाइज्ड फॉर्म में हो जाता है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। तो इसी आयनाइज्ड फॉर्म को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। और इसी को हम लोग यूज करते हैं प्लाज्मा को आर्क बनाने में। ठीक है, आर्क क्रिएशन में हम लोग जो ये जो आर्क बनता है यहाँ पे स्पार्किंग के थ्रू, तो हम लोग इसी को हम लोग बोलते हैं Plasma Arc Machining, है ना। तो हम लोग इसमें क्या करते हैं, जो इलेक्ट्रोड है, ये जो मेरा इलेक्ट्रोड है, ये जो मेरा इलेक्ट्रोड है, इसको हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग डीसी सप्लाई के साथ हम लोग नेगेटिव टर्मिनल के साथ हम लोग कनेक्ट करते हैं। और ये इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड को जो है कि यहाँ पे नोजल्स के बीच में रखा जाता है। ये जो आपका नोजल होता है, ये ये नोजल है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नोजल, ठीक है। इस नोजल के बीच में रखा जाता है और ये वर्क पीस को हम लोग पावर सप्लाई में हम लोग पॉजिटिव टर्मिनल के साथ हम लोग कनेक्ट करते हैं और नोजल्स को भी हम लोग क्या करते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल के साथ हम लोग कनेक्ट करते हैं, ठीक है। और ये जो आपका है इलेक्ट्रोड जो कि जनरली बना होता है टंगस्टन का, तो इस टंगस्टन को हम लोग क्या करते हैं, नेगेटिव टर्मिनल के साथ हम लोग कनेक्ट करते हैं और वर्कपीस को हम लोग क्या करते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करते हैं। तो जब हम लोग यहाँ पे डीसी सप्लाई हम लोग पावर सप्लाई कर देते हैं तो यहाँ पे ये जो है कि ये आर्क क्रिएट होता है इस एनोड और कैथोड के कारण। यहाँ पे क्या होता है, आर्क क्रिएट होता है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो गैप है इसमें हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग गैस सप्लाई करते हैं, ठीक है, गैस सप्लाई करते हैं। और ये गैस जब आता है यहाँ पे आर्क में के साथ जब ये मिलता है तो ये गैस इस हीट के कारण क्या होता है, यहाँ पे आर्क में जो है आर्क जो है कि क्रिएट होने के कारण यहाँ पे पचपन सौ डिग्री सेंटीग्रेड ये आपका टेम्परेचर होता है डिग्री सेंटीग्रेड। तो जब हम लोग ये ये गैस जब हम लोग सप्लाई करते हैं तो ये गैस यहाँ पे आर्क के यहाँ पे जब आता है तो ये क्या होता है, गैस आयोनाइज्ड हो जाता है। That means यहाँ पे प्लाज्मा क्रिएशन होता है, यहाँ पे क्या होता है, प्लाज्मा बनता है, ठीक है, यहाँ पे प्लाज्मा बनता है। That means gas को जो भी गैस हम लोग यूज करते हैं इन जनरल हम लोग गैस क्या यूज करते हैं, आर्गन यूज करते हैं और हाइड्रोजन यूज करते हैं और नाइट्रोजन यूज करते हैं, ठीक है, और हम लोग कभी-कभी ऑक्सीजन भी यूज कर लेते हैं। तो इस गैस को हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हीटिंग के थ्रू हम लोग इसको और आयोनाइज करते हैं और यहाँ पे जो है कि इस आयोनाइज्ड गैस का जो है कि टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। क्या हो जाता है, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है जब ये प्लाज्मा बनता है तो, और इसका टेम्परेचर इंक्रीज होके जो है कि आपका ये आपका बारह हज़ार से आपका जो है कि अट्ठाईस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड तक यहाँ पे आर्क बनता है, आर्क का टेम्परेचर, ठीक है, ड्यू टू प्लाज्मा।
तो यहाँ पे इस प्लाज्मा के कारण जो आर्क जो क्रिएट हो रहा है और आर्क का जो टेम्परेचर जो है कि इंक्रीज हो जा रहा है, जिसके कारण यहाँ पे हम लोग इस आर्क को हम लोग ये नोजल्स के थ्रू जो है कि हाई वेलोसिटी के नोजल्स का क्या काम है, नोजल्स का काम है इसका वेलोसिटी को इंक्रीज कर देना। इस आर्क का वेलोसिटी को इंक्रीज करके हाई वेलोसिटी से हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, वर्क पीस पे हम लोग इम्पैक्ट करते हैं, तो जिसके कारण जो है कि ये वर्क पीस को क्या करता है, मेल्ट कर देता है और यहाँ पे ये कट करता है। दिख रहा होगा ये फिगर में आपको, यहाँ पे जो है कि ये इलेक्-, इलेक्ट्रोड है, ये आपका जो कि हमारा टंगस्टन का बना होता है। किसका बनाता है, टंगस्टन, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका है ये, ये जो आपका दिख रहा होगा इस यहाँ पे जो है कि एक वाटर जैकेट रहता है, ये आपका जो है कि वाटर जैकेट है। ये, ये वाला जो ब्लू कलर का दिख रहा होगा कलरफुल पिक्चर में, ये जो है आपका वाटर जैकेट होता है। सो that यहाँ का जो टेम्परेचर जब हाई हाई टेम्परेचर हो जाता है तो उसको हम लोग कूलिंग करने के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं, ठीक है। सो that यहाँ पे कूलिंग मेंटेन रहे, किसी तरह का वो ये इक्विपमेंट को डैमेज ना करे, ठीक है। और यहाँ पे जो, यहाँ पे देखिए गैस सप्लाई यूनिट है, यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, गैस सप्लाई हम लोग करते हैं। ये गैस सप्लाई हम लोग अकॉर्डिंग टू वर्क पीस का मटेरियल के अकॉर्डिंग जो है कि हम लोग यहाँ पे गैस का चूज करते हैं। इन जनरल हम लोग अल्युमिनियम, अल्युमिनियम प्रोडक्ट के लिए हम लोग क्या करते हैं, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन हम लोग यूज करते हैं, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन और मिक्सिंग ऑफ ये दोनों का मिक्सचर भी हम लोग यूज करते हैं। और स्टील के लिए, स्टील प्रोडक्ट और कास्ट आयरन के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, जो है कि नाइट्रोजन और आर्गन भी हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। और हाइड्रोजन भी यूज करते हैं। जनरली नाइट्रोजन हाइड्रोजन जो है कि आपका कॉमन गैसेस है, ठीक है। और यहाँ पे देख रहे हैं कि ये आपका जो है कि वाटर जैकेट, वाटर जैकेट भी हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पे वाटर जैकेट हम लोग क्या क्यों यूज करते हैं, फॉर कूलिंग पर्पस के लिए, इस मशीन को हम लोग ठंडा रखने के लिए, ठीक है। और जैसे ही हम लोग यहाँ पे पावर सप्लाई हम लोग ऑन करते हैं तो पावर सप्लाई ऑन करने से क्या होता है, यहाँ पे करंट कंडक्टिंग जो है कि इसके थ्रू जो है कि आपका पास होता है। और जैसे ही गैस जाता है तो ये गैस क्या हो जाता है, आयोनाइज्ड हो जाता है। और आयोनाइज्ड हो जाने से यहाँ पे स्पार्क क्रिएशन होता है और स्पार्क के कारण जो है कि यहाँ पे इसका टेम्परेचर जो है कि आपका इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो इसी को हम लोग एक बार डिटेल हम लोग यहाँ पे देखिए, प्लाज्मा आर्क मशीनिंग को हम लोग यहाँ पे डिटेल हम लोग और समझते हैं। तो प्लाज्मा टर्म हम लोग किसको बोलते हैं, प्लाज्मा जो है कि गैस को जब हम लोग हीट करते हैं एट हाई डिग्री टेम्परेचर, लगभग 5500 डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो वो गैस क्या हो जाता है, ये आयोनाइज्ड हो जाता है। गैस का मॉलिक्यूल्स जो होता है वो टूट जाता है, गैस का मॉलिक्यूल्स जो है कि टूट जाता है नेगेटिव आयंस और पॉजिटिव आयंस और न्यूट्रल आयंस, ठीक है। तो गैस जो एटम्स होता है, कोई भी गैस जो कि हम लोग यूज करते हैं, नाइट्रोजन, हीलियम, आर्गन, ठीक है। नाइट्रोजन जनरली हम लोग नाइट्रोजन और हाइड्रोजन हम लोग यूज करते हैं, और मिक्सचर भी, ठीक है, और आर्गन भी यूज करते हैं। तो जब इसको जब हीट करते हैं एट हाई डिग्री सेंटीग्रेड, जब इसको गर्म करते हैं तो क्या हो जाता है, इसका जो गैस का जो मॉलिक्यूल्स होता है वो आयंस के रूप में फॉर्म बन जाता है, ठीक है। और आयंस के रूप में जब फॉर्म हो जाता है तो उस प्लाज्मा, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। आयोनाइज्ड गैस को भी हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। इसी को हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा, ठीक है। Ionized, ionized gas is called plasma, ठीक है। इसी को हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा। जब गैस को हम लोग हीट करते हैं और उसको जब हम लोग आयंस के रूप में हम लोग फॉर्म कर देते हैं तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। यहाँ पे ionized gas is called plasma, ठीक है। तो जैसा कि हम लोग अभी डिस्कस किए, तो जो मैटर्स का जो स्टेट होता है वो आपका सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठीक है। तो जो फोर्थ स्टेट होता है, जब उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जब हम लोग फोर्थ स्टेट, जब गैस को जब हम लोग हीट करते हैं तो वो अबाउट पचपन सौ डिग्री सेंटीग्रेड, तो गैस क्या हो जाता है, ये आपका आयोनाइज्ड हो जाता है और पॉजिटिव नेगेटिव आयंस में जो है कि टूट जाता है। और इसी आयोनाइज्ड फॉर्म को हम लोग क्या बोलते हैं, plasma. When gas is heated around पचपन सौ degree centigrade, the gas is partially ionized in the form of negative, positive ions and neutrals, ठीक है। तो इसको गैस को जब हम लोग हीट करते हैं पचपन सौ डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो ये क्या हो जाता है, आयोनाइज हो जाता है, ठीक है, पार्शियली आयोनाइज, ठीक है। When gas is heated the collisions occurs between ionized atom. जब गैस को जब हम लोग हीट करते हैं तो वहाँ पे गैस का जो मॉलिक्यूल्स होता है जो आयोनाइज्ड फॉर्म में जो टूट जाता है, तो वहाँ पे क्या होता है, वो कोलिजन होने लगता है, जिसके कारण जो है कि काइनेटिक एनर्जी जो है कि इंक्रीज हो जाता है, जिसके कारण जो है कि इलेक्ट्रिकल कंडक्ट जो है कि कंडक्टिविटी जो है कि इंक्रीज कर जाता है, ठीक है।
This plasma has ability to conduct electricity due to presence of electrons. ये जो प्लाज्मा जो है कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर, पास करने में मदद भी करता है, ठीक है। The gas is completely ionized. जब ये गैस कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो जाता है तब उसका जो है कि टेम्परेचर जो है कि आपका इंक्रीज हो जाता है, बहुत ज़्यादा जो है कि इंक्रीज हो जाता है। When gas is completely ionized then temperature of the central part of the plasma is very high, about ग्यारह सौ से अट्ठाईस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड, ग्यारह हज़ार से अट्ठाईस हज़ार। जब कम्प्लीटली प्लाज्मा जो है कि आयोनाइज्ड हो जाता है, पहले पार्शली होता है, फिर ये जब कम्प्लीटली हो जाता है तो उसका जो टेम्परेचर हो जाता है वो आपका अट्ठाईस सौ डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। और इसी के कारण जो है कि आर्क क्रिएट होता है। जैसा कि अभी हम लोग देखें कि इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को भी क्या करता है, इंक्रीज कर देता है और वहाँ पे आर्क बन जाता है, ठीक है। स्पार्किंग के कारण क्या हो जाता है, आर्क क्रिएशन होता है। और उस आर्क को हम लोग क्या करते हैं, नोजल के थ्रू जो है कि हम लोग उसको वर्क पीस पे हम लोग इसको इम्पैक्ट करते हैं। Such an ionized gas is directed on the workpiece through high velocity jet, ठीक है। वेलोसिटी ऑफ जेट, जो जेट हम लोग जो नोजल बोल रहे हैं उस नोजल्स के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, वर्क पीस में हम लोग उसको, ये, ये जो आपका जो कंस्ट्रक्शन है ये आपका जो है कि ये नोजल है, ठीक है, ये सर्कुलर नोजल है। और इस सर्कुलर नोजल के बीच में यहाँ क्या होता है, ये आपका इलेक्-, इलेक्ट्रोड जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, टंगस्टन के का इलेक्ट्रोड बना होता है। और ये जो कनेक्ट होता है आपका नेगेटिव टर्मिनल के साथ और पॉजिटिव टर्मिनल जो है कि आपका वर्क पीस के साथ कनेक्ट होता है, ठीक है। ये पॉजिटिव टर्मिनल वर्क पीस के साथ कनेक्ट होता है और पॉजिटिव जो है कि आपका ये नोजल्स के साथ भी कनेक्ट होता है। तो नोजल्स का क्या काम है, यहाँ पे जो आयोनाइज्ड गैस और स्पार्क बनेगा उसको हाई वेलोसिटी के साथ यहाँ पे निकलेगा और यहाँ पे वर्क पीस पे हम लोग इसको इम्पैक्ट कराएंगे और यहाँ से इस मटेरियल को हम लोग कट करेंगे, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें इसका क्या क्या सेटअप है, कौन-कौन सा हम लोग कंपोनेंट यूज करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग क्या बोलेंगे, प्लाज्मा कटिंग टॉर्च। जो यहाँ पे जो प्लाज्मा, प्लाज्मा जो कटिंग, ये जो आपका कटिंग टूल्स जिसको बोलते हैं कटिंग टॉर्च, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग प्लाज्मा कटिंग टॉर्च बोलेंगे और टूल और वर्क पीस, ठीक है। तो टूल और वर्क पीस हम लोग बात करेंगे। Then gas supply unit, यहाँ पे हम लोग क्या, क्या सप्लाई करते हैं, गैस सप्लाई, ठीक है। यहाँ पे हम लोग गैस सप्लाई करते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग गैस को हम लोग क्या करते हैं, आयोनाइज करते हैं एट हाई डिग्री टेम्परेचर पे, लगभग पचपन सौ डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। और हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे कूलिंग सिस्टम हम लोग जैसा कि हम लोग डिस्कस किए, कूलिंग सिस्टम भी हम लोग यूज करते हैं। Then power supply source, DC power supply source, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं तो प्लाज्मा कटिंग टूल जिसको हम लोग बोल रहे हैं, plasma cutting torch is made of tungsten electrode, ठीक है। उसको हम लोग कौन सा मटेरियल का बना होता है, tungsten electrode, which is connected to negative terminal of DC supply voltage from power source is called cathode. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैथोड भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें टूल और वर्कपीस का, तो टूल जो है कि आपका जिसको हम लोग इलेक्ट्रोड बोलते हैं, वो आपका नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट होता है डीसी सप्लाई के साथ, उसको हम लोग कैथोड भी बोलते हैं। और वर्कपीस जो है कि आपका किसके साथ कनेक्ट होता है, जो है कि आपका पॉजिटिव टर्मिनल के साथ, ठीक है। Workpiece is connected with positive terminal of DC supply, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एनोड। तो ये आपका टूल और वर्कपीस के बारे में है। इसी तरह हम लोग बात करें गैस सप्लाई यूनिट, तो गैस में हम लोग इन जनरल जो कॉम्बिनेशन है वो आपका नाइट नाइट्रोजन, हीलियम, हाइड्रोजन और आर्गन, ठीक है। तो ये और मिक्सचर ऑफ these, ठीक है। तो ये आपका जो है कि गैस में जो है कि हम लोग इतना हम लोग यूज करते हैं। और the choice of gas depend on the basis of material to be cut. जो भी हम लोग मटेरियल को कट करते हैं, जैसे हम लोग स्टील हम लोग यूज करें कट करेंगे, चाहे फिर कास्ट आयरन यूज करेंगे, तो उसके लिए हम लोग जनरली जो है कि आपका नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, ठीक है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन स्टील के लिए और कास्ट आयरन के लिए, ठीक है। और एल्युमिनियम के लिए भी आपका जो है कि आपका ऑक्सीजन और नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, ठीक है। और कूलिंग सिस्टम का क्या काम है, कूलिंग सिस्टम का जो रिक्वायरमेंट है आपका जो है कि provide circulation of water. Generally हम लोग कूलिंग सिस्टम में हम लोग क्या करते हैं, वाटर सर्कुले सर्कुलेट करते हैं, सो that जो है कि आपका इक्विपमेंट जो है कि ओवर हीट ना हो जाए, ठीक है। बहुत ज़्यादा गर्म के कारण जो है कि वो वर्क पीस जो मशीन इक्विपमेंट है उसको डैमेज ना करें, ठीक है।
ठीक है। और अगर हम लोग पावर सप्लाई का बात करें तो पावर सप्लाई में हम लोग क्या यूज करते हैं, पावर सप्लाई में हम लोग बात करें तो पावर सप्लाई जो है कि आपका डीसी पावर सप्लाई हम लोग देते हैं, ठीक है। हम लोग कितना, अम, क्या देते हैं पावर सप्लाई में, हम लोग डीसी पावर सप्लाई, तो इसको हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे पावर सप्लाई। तो पावर सप्लाई में हम लोग क्या देते हैं, डीसी पावर सप्लाई, और जो है कि आपका 400 वोल्ट तक हम लोग देते हैं, और जो है कि आपका 200 किलोवाट तक हम लोग इसका पावर को हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो है कि इतना याद रखना है। तो इसका अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट, इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज का, तो इसका एडवांटेज हम लोग बहुत बोल सकते हैं मटेरियल रिमूवल रेट जो है कि आपका काफ़ी हाई होगा। तो material removal rate is very high, ठीक है। और इसमें हम लोग बोल सकते हैं any material to be cut, किसी भी टाइप का हम लोग मटेरियल को कट कर सकते हैं, आइदर इन टर्म्स ऑफ हम लोग उसका हार्डनेस के रिस्पेक्ट में बोलें तो हार्डर मटेरियल को भी हम लोग कट कर सकते हैं। Any material to be cut as respect to its hardness, तो किसी भी हार्डनेस, हार्डर मटेरियल को भी हम लोग यहाँ पे कट कर सकते हैं। और एज रिस्पेक्ट टू कंडक्टिंग और non conducting material should be cut, ठीक है। दोनों ही किसी भी तरह का मटेरियल को हम लोग यहाँ पे कट कर सकते हैं, इसका एक एडवांटेज है। It can cut steel material in faster rate, जैसे आपका स्टील मटेरियल है और भी अदर इक्विपमेंट है उसके रिस्पेक्ट में आपका जो है कि ये जो Plasma Arc Machining का जो कटिंग रेट है वो आपका टेन टाइम्स फास्टर रेट है। तो इसलिए हम लोग इसको बोल सकते हैं it can cut steel material in faster rate. तो हम लोग इसका जो कटिंग रेट है हम लोग बोल सकते हैं इसका क्या है, फास्टर रेट है। और हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे ten times faster than other equipment, है ना। हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं ten times, ten times faster cutting rate, cutting rate to any other other equipment, ठीक है, अदर इक्विपमेंट।
तो और हम लोग बोल सकते हैं इट प्रोड्यूस हाई टेम्परेचर, जैसे कि प्लाज्मा जो है कि आपका प्लाज्मा जो क्रिएशन होता है वो किसके कारण होता है, वो आयोनाइज्ड गैस को जब हम लोग हाई टेम्परेचर पे जब हम लोग ले जाते हैं, गैस को जब हम लोग हीट करते हैं तो वो क्या हो जाता है, आयोनाइज्ड हो जाता है। और वो जो टेम्परेचर है आपका जो है कि बारह हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड से आपका जो है कि अट्ठाईस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। तो ये आपका क्या प्रोड्यूस करता है, हाई टेम्परेचर, ठीक है। तो इसका अगर हम लोग डिसएडवांटेज का बात करें तो इनिशियल कॉस्ट जो है कि इसका काफ़ी हाई होता है, initial cost is very high, ठीक है। इट प्रोड्यूस नॉइज, जो आपका स्पार्किंग के कारण जो है कि और हाई टेम्परेचर फॉर्म के कारण, और नोजल में क्या होता है वो वेलोसिटी को इंक्रीज करने के कारण वहाँ पे क्या होता है, नॉइज क्रिएशन होता है, ठीक है। तो हम लोग नॉइज क्रिएशन होता है तो इसके लिए हम लोग नॉइज प्रोटेक्शन और नॉइज सेपरेशन इक्विपमेंट भी हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। It produce noise, so noise protection is necessary, तो जिसके कारण ये आपका कुछ डिसएडवांटेज के टर्म में हम लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे जो है कि मैन पावर हम लोग यूज करेंगे तो वहाँ पे मैन को भी थोड़ा सा हानि पहुँचाएगा, नॉइज़ सुनना पड़ेगा, नॉइज़ के कारण हो सकता है वहाँ पे वाइब्रेशन भी होगा, तो इस तरह का जो है कि डिसएडवांटेज है इसका। और heat affected zone is more, तो जैसा कि हम लोग अगर ये वर्क पीस, वर्क पीस को जैसे हम लोग यहाँ पे कट कर रहे हैं, ये, ये पार्ट को अगर हम लोग कट कर रहे हैं नोजल के थ्रू, यहाँ जो मेरा स्पार्क जो जा रहा है यहाँ पे, तो ये काफ़ी हाई टेम्परेचर है आपका बारह सौ हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड। तो क्या होगा, heat affected zone, that means इस वर्कपीस मटेरियल को क्या करेगा, इसको भी तो हीट करेगा ना, तो इसका मटेरियल का प्रॉपर्टी को क्या करेगा, यहाँ पे चेंज कर देगा। यहाँ पे जो साइड वाला पार्ट है इसका जो है कि इसका मटेरियल प्रॉपर्टी को चेंज कर देगा, इसी को हम लोग बोलते हैं हीट अफेक्टेड जोन। जैसे कि यहाँ पे हम लोग को कट करना है, चाहे जो भी होल करना है, ड्रिलिंग करना है या फिर कट करना है, तो इस, इस पार्ट को भी क्या करेगा, हीट कर देगा, जिसके कारण हीट करने से क्या होता है, इसका कुछ प्रॉपर्टी चेंज हो जाता है और अफेक्टेड जोन आ जाता है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं हीट अफेक्टेड जोन, ठीक है। तो हीट अफेक्टेड जोन जो है कि क्रिएट हो जाता है, ठीक है। और हम लोग नेक्स्ट देखते हैं सेफ्टी प्रिकॉशन इज मोर. जैसा कि हम लोग यहाँ पे हाई, हाई टेम्परेचर पे हम लोग इसको यूज करते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सेफ्टी जो है कि ज़्यादा लेना पड़ेगा, ठीक है। और हम लोग इसका बोल सकते हैं हाईली जो है कि स्किल ऑपरेटर का हम लोग इसको रिक्वायरमेंट होगा। और इसका अगर हम लोग बात करें एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पे यूज होगा, तो हम लोग बोल सकते हैं जहाँ पे भी इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल पर्पस से जो है कि आपका कटिंग हो गया, वेल्डिंग हो गया, फिर सोप कटिंग हो गया, शेप कटिंग हो गया, किसी भी सर्कुलर शेप में कट करना है या फिर हेक्सागोनल शेप में जो है कि आपका कट करना है, इसी, इसी डायरेक्शन में आपको जो है कि किसी सर्कुलर सेक्शन में आपको कट करना है, तो ये जो है कि आपको यहाँ पे इसका एप्लीकेशन यूज पड़ता है, ठीक है। तो टॉर्च जैसा होता है, बस आर्क को जो है कि इसके अराउंड जो है कि घुमा देना है, तो वो क्या हो जाएगा, उस शेप में आपको जो है कि कट कर देगा। That means shape cutting, किसी भी सर्कुलर शेप्स और जिगजैग शेप, तो इस तरह का शेप में हम लोग उस किसी भी सीट को हम लोग कट कर सकते हैं। जैसे आपका ये सीट मटेरियल है, अगर हमको यहाँ पे इस तरह का कट करना है, इस तरह का कट करना है इस डायरेक्शन में, तो ये आपका जो है कि शेप कटिंग हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में भी यूज करते हैं इसको, और एनी अदर इंडस्ट्री में भी हम लोग यूज करते हैं इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में। तो इसको हम लोग डिटेल थोड़ा सा एक बार फिर से ओवरव्यू हम लोग देख लेते हैं एक बार। तो प्लाज्मा आर्क का वर्किंग प्रिंसिपल आप समझ गए, कैसे आपका जो है कि इसको हम लोग प्लाज्मा हम लोग कैसे क्रिएट करते हैं। तो प्लाज्मा का मीन्स क्या होता है, आयोनाइज्ड गैस, ठीक है। जब ये गैस को जब हम लोग हाई डिग्री टेम्परेचर पे जब हम लोग इसको हीट करते हैं तो गैस जो है कि आयोनाइज्ड हो जाता है, और इसी आयोनाइज्ड गैस को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। और इसी प्लाज्मा को जो है कि हम लोग यहाँ पे आर्क क्रिएशन के लिए हम लोग यूज करते हैं। और यहाँ पे जो है कि प्लाज्मा के कारण जो है कि यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन जो है कि बढ़ जाता है और यहाँ पे आर्क क्रिएशन होता है। और इस आर्क के थ्रू, इस आर्क को हम लोग नोजल्स के थ्रू हम लोग हाई वेलोसिटी से हम लोग इस वर्क पीस पे हम लोग इम्पैक्ट करते हैं और इस वर्क पीस को हम लोग कट करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ एप्लीकेशंस और एडवांटेज, डिसएडवांटेज और वर्किंग प्रिंसिपल है। तो जो हम यहाँ पे लिखे हैं उसको आप जो है कि नोट कर लीजिएगा और इसको पॉज करके आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you.